हेलो दोस्तों, चलिए आज हम आपको कचौरी, khasta kachori बनाना की विधि बताते हैं। एक किलो मैदा ले लिए, स्वाद अनुसार नमक डाल दीजिए। अच्छी तरह से अपने हाथों से मैदा में नमक मिलाइए। मिलाने के बाद आपको इसमें तकरीबन 200 ग्राम, 150 ग्राम के आसपास मोन लेना है। मोन मतलब वही ऑयल जिसमें आप कचौरियों को तलेंगे। मोन लेने के बाद इसमें थोड़ा गुनगुना पानी लेके आटे को अच्छी तरह से गूंदना है आपको, और आटा बिल्कुल कैड़ा नहीं रखना, मतलब मुलायम मुलायम आटा रखना है। और आटे को तकरीबन एक घंटे के लिए उसनने के बाद ढक के रख दीजिए। जैसे आपका आटा रेडी होगा, छोटी छोटी लोइयाँ तोड़िए और उन लोइयों के अंदर आप उड़द की दाल की पिट्ठी भर के रख लीजिए। इस तरह से आपको बिल्कुल कचौरी के साथ साइज़ में उनको फुला देना है और गरम तेल के अंदर हाथों से फैला के इन कचौरियों की लोइयों को आपको लगातार डालना है। मतलब तेल के हिसाब से आठ दस कचौरियों कचौरियों को डाल दीजिए। और जिस तरह से आपको स्क्रीन में दिखाई दे रहा है इसी तरह से फिल्म गर्म रहनी चाहिए। इस क्योंकि शुरू में जैसे ही गर्म तेल में डलती है तभी वो धीरे धीरे फूलती है, और कचौरी तो फूली हुई ही अच्छी लगेंगी ना। हल्की हल्की आंच में इनको सेकना है, बाद में फ्लेम को मंदी करना मत भूलना। हल्की हल्की आंच में इसको पलटते रहिए, सेकते रहिए, पलटते रहिए, सेकते रहिए। इसकी सुगंध बहुत अच्छी आएगी दोस्तों, आपको देखते हुए नहीं आ रही होगी पर बनाते हुए ज़रूर आएगी। हल्की हल्की आंच में ही सिकाई करनी है, नहीं तो अंदर की दाल आपकी फिर कच्ची रह जाएगी। ये देखिए इस तरह से बिल्कुल यही कलर चाहिए होता है ना कचौरियों के लिए। बस थोड़ा सा और कसर बची हुई है, बस आपकी कचौरियाँ एकदम रेडी हैं। बाज़ार व जैसी नहीं है दोस्तों, बाज़ार से भी बहुत अच्छी लगेंगी। ये देखिए हमारी khasta kachori, पुरानी दिल्ली की मशहूर कचौड़ियाँ रेडी है। ये देखिए, है ना, देखते ही मुंह में पानी आ रहा होगा ना आपके। क्या हुआ, कल का प्रोग्राम बन गया कचौरियों का, khasta कचौरियों का। ऐसे ही ऐसे ही देखिए, आलू की सब्ज़ी तो कोई मुश्किल नहीं है बनाना, वो तो आप बना ही लेंगे, हमें पता है। कचौरी भी ज़्यादा मुश्किल नहीं है, आसानी से बन चुकी है। तो मौसम भी अच्छा हो रहा है आजकल, बारिश भी चल रही है, ठंडी भी ज़्यादा ही हो रही है। घर में ऐसी khasta kachori बनाइए और कचौरियों के मज़े लीजिए। ठीक है दोस्तों, और हमारे चैनल को अगर कुछ अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। रेसिपी भी बहुत आसानी है, शेयर कीजिएगा लोग, ताकि आपकी तरह और हमारे और दोस्त भी कचौरी का मज़ा लें। प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक करना मत भूलिएगा। Thank you.